एक और बड़े फैसले में उस फैसले से मैं आपको अव्वित कराना चाहता हूँ। पिछले वर्ष जब करोना के कारण लोकडाउन लगाना पड़ा था, तो प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के तहर, आठ महिने तक असी करोड से अधिक देशवासियों को मुप्त राशन की ववत्ता हमारे देश ने की थी। इस वर्ष भी दूसरी वेव के कारण मैं और जून के लिए भी इस योजना का विस्तार किया गया था। आज सरकार ने फैसला दिया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना को अब दिपावली तक आगे बढ़ाये जाएगा। महामारी के इस समय में सरकार गरीब की हर जरुवत के साथ उसका साथ ही बनकर खड़ी है। यानि नवंबर तक असी करोड से अधिक देशवासियों को हर महिने तय मात्रा में मुप्त अनाज उपलब्दक होगा। इस प्रयास का मक्सद यही है कि मेरे किसी भी गरीब भाई बहन को उसके परिवार को भूखा सोना न पड़े। साथियों, देश्ट में हो रहे इन प्रयासों के बीश कई छेत्रों से वैक्सिन को लेकर भ्रम और अफ़ाओं की जानकारी चिंता बढ़ाती है। यह चिंता भी मैं आपके सामने व्यक्त करना चाहता हूं। जब से भारत में वैक्सिन पर काम शुरू हुआ, तब ही से कुछ लोगों द्वारा ऐसी बाते कही गई जिससे आम लोगों के मन में शंका पैदा हो। कोशिज यह भी हुई कि भारत के वैक्सिन निर्मारताओं का होसला पस्थ पढ़ जाए और उनके सामने अनेक प्रकार की बाधाएं आये। जब भारत की वैक्सिन आई तो अनेक माध्यमों से शंका आशंका को और बढ़ाया गया। वैक्सिन न लगवाने के लिए भाती भाती के तरक प्रचारित किये गये। इन्हें भी देश देख रहा है। जो लोग वैक्सिन को लेकर आशंका पैदा कर रहे हैं, अफ़ाएं फैला रहे हैं, वो भोले भाले भाई बहनों के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं। ऐसी अफ़ाओं से सतर्क रहने की जरूरत है। मैं भी आप सबसे समाज के प्रभुद्द लोगों से युवाओं से अनुरोध करता हूं कि आप भी वैक्सिन को लेकर जागरुकता बढ़ाने में सहयोग करें। अभी कई जगों पर कोरोना कर्फू में धिल दी जा रही हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमारे बीच से कोरोना चला गया है। हमें सावधान भी रहना है और कोरोना से बचाव के नियमों का भी सक्ति से पानन करते रहना है। चला करते बार कर भी साहता है। झाल झाल